नमस्कार, आप देख रहे हैं Rajya Sabha TV, आपके साथ मैं हूँ अंकिता और सबसे पहले एक नजर डालेंगे इस वक्त की हेडलाइंस पर। बीजेपी सांसदों के लिए दो दिन के सांसद कार्यशाला का प्रधानमंत्री ने किया शुभारंभ। संसद में कार्यक्षमता बढ़ाने और संगठन की कार्य संस्कृति के बारे में दी जा रही है जानकारी। समापन सत्र को प्रधानमंत्री कल करेंगे संबोधित। नक्सलियों के खिलाफ अभियान में बड़ी कामयाबी। छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले में सुरक्षा बलों ने सात नक्सलियों को किया ढेर, ए के फोर्टी सेवन समेत भारी मात्रा में हथियार बरामद। जम्मू कश्मीर के राज्यपाल ने की अफवाहों पर ध्यान न देने और राज्य में शांति को बनाए रखने की अपील। राज्य के नेताओं के प्रतिनिधि मंडल से मुलाकात में कहा, सुरक्षा के लिहाज से उठाए गए कदमों को अन्य मुद्दों से जोड़ना सही नहीं। सुरक्षा की वजहों से अमरनाथ यात्रा के बाद किश्तवाड़ में मचैल माता यात्रा भी स्थगित। केंद्र सरकार के जल शक्ति अभियान के पहले महीने में ही शानदार नतीजे। दो सौ छप्पन जिलों में साढ़े तीन लाख जल संरक्षण, संचय और भूजल स्तर बढ़ाने के उपायों का काम पूरा। जल संकट से निपटने के लिए एक जुलाई से हुई है जल शक्ति अभियान की शुरुआत। भारत वेस्टइंडीज सीरीज का आज से आगाज। फ्लोरिडा में तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का पहला मैच आज। टी ट्वेंटी सीरीज के अलावा वेस्टइंडीज के खिलाफ तीन वनडे और दो टेस्ट मैच भी खेलेगी टीम इंडिया। दिल्ली में आज से बीजेपी सांसदों के लिए दो दिन की सांसद कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। उद्घाटन सत्र को प्रधानमंत्री के साथ अध्यक्ष अमित शाह और कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने संबोधित किया। भोजनावकाश के पहले दो सत्र में महासचिव भूपेंद्र यादव, संसदीय प्रक्रिया और संसदीय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने पार्टी के सभी सांसदों को सांसद निधि से जुड़ी जानकारी दी। पार्टी अध्यक्ष अमित शाह आज शाम सांसदों की संसद और संसदीय क्षेत्र में भूमिका पर बोलेंगे, तो वहीं रविवार की शाम प्रधानमंत्री मोदी सांसदों से रूबरू होंगे। इसके अलावा पार्टी के कई वरिष्ठ नेता सांसदों को संबोधित करेंगे। दो दिन के कार्यक्रम के दौरान कुल नौ सत्र होंगे। इसमें सांसदों को संसदीय मामलों समेत उनकी जिम्मेदारियों के बारे में बताया जाएगा। शिविर में बीजेपी के सभी लोकसभा के तीन सौ तीन और राज्यसभा के अठहत्तर सांसदों को उपस्थित रहने को कहा गया है। इस बार बीजेपी के एक सौ पच्चीस से ज्यादा सांसद ऐसे हैं जो पहली बार जीतकर संसद पहुँचे हैं।
तो बीजेपी सांसदों के लिए दो दिन के सांसद कार्यशाला का शुभारंभ हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस कार्यशाला का शुभारंभ किया। संसद में कार्य क्षमता बढ़ाने और संगठन की कार्य संस्कृति को के बारे में जानकारी दी जाएगी। इस मामले में और अधिक जानकारी के साथ हमारे संवाददाता पंचानन मिश्रा इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। पंचानन, बीजेपी की दो दिवसीय पाठशाला का आज से शुभारंभ हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पाठशाला का शुभारंभ किया। इस कार्यशाला में क्या कुछ खास रहने वाला है? पंचानन, अगर आप सुन पा रहे हैं तो इस कार्यशाला में क्या कुछ खास रहने वाला है? दो दिवसीय कार्यशाला होने वाली है, इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर दी है आज।
हाँ जी।
जी
हेलो जी, क्या सवाल दोहरा सकते हैं?
पंचानन, बिल्कुल बिल्कुल। बीजेपी सांसदों के लिए दो दिन की सांसद कार्यशाला का शुभारंभ हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका शुभारंभ कर दिया है। क्या कुछ खास यहाँ पर रहने वाला है इस कार्यशाला के दौरान?
जी अंकिता, देखिए ये दो दिनों की बीजेपी के जो नए सांसद हैं, साथ साथ सभी सांसद लोकसभा के और राज्यसभा के, उनके लिए कार्यशाला हुई थी। प्रधानमंत्री ने आज की जो कार्यशाला है उसके उद्घाटन भाषण उसमें करीब आधे घंटे तक उन्होंने बोला और एक सामान्य व्यवहारिक बातें कही कि बीजेपी के जो सांसद हैं उनको आपस में संवाद भी बढ़ाना चाहिए, साथ ही साथ संसदीय जो प्रक्रिया है उसमें भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए, चाहे वो किसी कानून बनाने के बारे में जब डिबेट हो रही हो उस पर कोई भाषण हो या फिर प्रश्नकाल हो, शून्यकाल हो, उसके दौरान मुद्दे कैसे उठाए जाएँ, इस तरह की बातें भी की गई।
जी। हम्म
अब ये कार्यशाला दो दिन की है, सभी सांसदों के लिए रखी गई है। इसका जो एक काम है वो संसदीय परंपराओं, संसदीय व्यवस्था सीखने के साथ साथ संगठन को मजबूत बनाना, सदस्यता अभियान, इसके साथ साथ विभिन्न इसमें सेशंस होंगे, करीब नौ इसमें सेशंस हैं। और आज अमित शाह जो है शाम को एक सेशन उस, उसको संबोधित करेंगे और इसमें आज ही के दिन आ, सो, सोशल मीडिया से लेकर नमो ऐप, इन सब पर भी एक अलग अलग कार्यशाला का आयोजन किया किया जाएगा।
जी। जी।
और भूपेंद्र यादव ने सुबह एक कार्यशाला को संबोधित किया जिसमें संसदीय प्रक्रिया के बारे में बात की। अर्जुन राम मेघवाल थे, उन्होंने सांसद सांसद निधि है उसके बारे में चर्चा की और जेपी नड्डा ने भी अपना संबोधन किया।
हम्म
तो कुल मिला के दो दिनों की जो कार्यशाला है जिसमें कि कल शाम को समापन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो है वो एक संबोधन होगा। तो इसका जो काम, जो इसका जो मुख्य उद्देश्य है कि सांसदों को किस तरह से नए व्यवहार की जानकारी दी जाए, नई परंपराओं प्रक्रियाओं के साथ साथ जो पार्टी है उसके जो संगठनात्मक विचार हैं उस तक उनको कैसे पहुंचाया जाए, इस पूरी दो दिन की कार्यशाला का ये मकसद है।
जी। जी। बिल्कुल पंचानन, आप नज़र बना के रखिए, आगे भी अपडेट आपसे लेते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।
नक्सलियों के खिलाफ अभियान में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले में आज सुरक्षा बलों ने एक मुठभेड़ में सात नक्सलियों को मार गिराया। नक्सल रोधी अभियान के डीआईजी पी सुंदरराज ने बताया कि राजनांदगांव जिले के सीतागोटा गांव के पास जंगलों में आज सुबह छह बजे मुठभेड़ उस वक्त शुरू हुई जब जिला रिजर्व गार्ड की टीम नक्सल रोधी अभियान पर निकली हुई थी। नक्सलियों के पास से एक ए के फोर्टी सेवन समेत भारी मात्रा में हथियार बरामद हुए हैं। इलाके की घेराबंदी कर तलाशी अभियान जारी है। जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने अफवाहों पर ध्यान न देने और राज्य में शांति बनाए रखने की अपील की है। राज्य के राजनीतिक नेताओं के प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात में उन्होंने कहा कि अमरनाथ यात्रियों और पर्यटकों को जारी परामर्श सिर्फ एक सुरक्षा उपाय है। उन्होंने कहा कि एडवाइजरी को अन्य मुद्दों के साथ जोड़कर बेवजह का डर पैदा करना सही नहीं है। प्रतिनिधिमंडल में पीडीपी की अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती, जम्मू कश्मीर पीपल्स मूवमेंट के प्रमुख शाह फैजल और पीपल्स कॉन्फ्रेंस के नेता सज्जाद लोन और इमरान रजा अंसारी शामिल थे। राजभवन से जारी बयान के मुताबिक राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने प्रतिनिधिमंडल को बताया कि सुरक्षा एजेंसियों के पास अमरनाथ यात्रा पर आतंकवादी हमलों के संबंध में गंभीर और विश्वसनीय सूचनाएं हैं, इसीलिए सरकार ने परामर्श जारी कर यात्रियों और पर्यटकों से जल्द से जल्द लौटने के लिए कहा है। साथ ही साफ तौर से सुरक्षा के लिहाज से उठाए गए कदमों को अन्य मुद्दों से जोड़ा जा रहा है, जिसका आपस में कोई भी संबंध नहीं है। इससे पहले जम्मू कश्मीर सरकार ने पर्यटकों और अमरनाथ यात्रियों को घाटी में रहने की अवधि में कटौती करने की सलाह दी है। सरकार ने पर्यटकों, अमरनाथ यात्रियों को सलाह दी है कि वो जल्द से जल्द घाटी से लौटने के लिए जरूरी कदम उठाएं। राज्य के गृह विभाग ने आतंकी हमलों की आशंका के मद्देनजर ये एडवाइजरी जारी की है। प्रमुख सचिव ने इस एडवाइजरी में कहा है कि पर्यटक और अमरनाथ यात्री जितना जल्द हो सके घाटी से लौट जाएं। इसमें कहा गया है कि अमरनाथ यात्रियों पर आतंकी हमले के मद्देनजर ताज़ा खुफिया सूचनाओं और घाटी के हालातों के मद्देनजर ये सलाह दी जाती है कि अमरनाथ यात्री और पर्यटक जल्द से जल्द घाटी से लौट जाएं। इस बीच पाकिस्तानी सेना की ओर से शहप्राप्त आतंकियों के द्वारा अमरनाथ यात्रा में बाधा डालने के प्रयासों को विफल कर दिया गया है। सेना ने कहा है कि बालटाल और पहलगाम यात्रा मार्ग पर भारी मात्रा में पाकिस्तान निर्मित हथियार और विस्फोटक बरामद किए गए हैं। पाकिस्तानी सेना के बारूदी सुरंग और स्नीफर राइफल भी बरामद किए गए हैं और इन बारूदी सुरंगों पर पाकिस्तानी फैक्ट्री के निशान हैं, जिससे स्पष्ट होता है कि पाकिस्तान और उसकी सेना कश्मीर में आतंकवाद में संलिप्त है।
This is a M24 American sniper rifle with telescope. This will be displayed outside after this uh, press conference. You can have a look at it later. This was recovered from one of the caches of the terrorists along the Shri Amarnath Ji route.
Three days back, we were also getting inputs regarding certain specific inputs with regard to laying of IEDs and attacking the Jatra. So therefore, last three day, days have been very hectic for us. We have been carrying out searches as told to you, and which has led to the cache of uh, explosive material, the Pakistani-made mine, and the sniper that you have seen just now.
Jammu Kashmir में सुरक्षा वजहों से अमरनाथ यात्रा के बाद अब किश्तवाड़ जिले में होने वाली दुर्गा देवी की मचैल माता यात्रा स्थगित कर दी गई है। ये जानकारी किश्तवाड़ जिला आयुक्त अंग्रेज सिंह राणा ने दी है। प्रशासन ने कहा है कि लोग यात्रा की शुरुआत न करें और जो लोग यात्रा शुरू कर चुके हैं वो वापस लौट जाएं। मचैल माता यात्रा 25 जुलाई से 5 सितंबर के बीच तय है। वहीं जम्मू कश्मीर के हालात को लेकर सेना ने कहा है कि नियंत्रण रेखा के पास स्थिति काबू में है और काफी हद तक शांतिपूर्ण है। सेना ने कहा कि कश्मीर में शांति भंग करने की किसी भी कोशिश को पूरा नहीं होने दिया जाएगा।
जितने भी लड़के वैली में टेररिस्ट बनते हैं उसमें से तिरासी परसेंट ऐसे थे जो एक टाइम पे स्टोन पेल्टर थे। तो अगर आपका बच्चा पाँच सौ रुपए के लिए गली में जाके स्टोन फेंकता है या पत्थर फेंकता है सिक्योरिटी फोर्सेस पे, तो वो कल का टेररिस्ट है। और इसके आगे मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस साल 2019 में सात परसेंट टेररिस्ट को मार दिया गया पहले दस दिन में ज्वाइन करने के बाद। ये अगेन माताओं से मेरी रिक्वेस्ट है कि इस चीज को ध्यान से सुनिए। आपका बच्चा अगर टेररिस्ट बनता है तो सात परसेंट उसमें से पहले दस दिन में खत्म होने का चांस है।
Chinar corps commandant lieutenant general K J S Dhillon की ये अपील घाटी की सभी माताओं से है, लेकिन इस अपील में एक बात साफ है कि अगर कोई पत्थरबाजी या आतंकवाद की घटनाओं में शामिल पाया जाएगा तो सेना उसे बख्शेगी नहीं। सेना जम्मू कश्मीर पुलिस और सीआरपीएफ की साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चिनार कोर के commander Dhillon ने कहा कि फिलहाल हालात काबू में हैं और घाटी में माहौल काफी हद तक शांतिपूर्ण बना हुआ है।
I would request the DGP साहब, situation on the line of control is under control and very much peaceful as of now. The infiltration from Pakistani side is being attempted regularly, and we have been having regular contacts on the line of control whereby the infiltration bids by Pakistan Army and the terrorist is being foiled and replied to on regular basis.
वहीं जम्मू कश्मीर पुलिस के डीजीपी दिलबाग सिंह ने कहा कि कश्मीर में आतंकी बनने वाले मामलों में कमी आई है।
Okay, ladies and gentlemen, thank you very much. Uh, I will now hand over to DGP Saab, and after that we will be open to questions.
आतंकी बनने वाले कई कश्मीरी लड़के अपने घर लौटे हैं।
HM is demolished to a large extent. So overall number of active militants in the valley has come down, and the number of active militants in Jammu region is also 8 with the surrender of one militant couple of days ago in Kishtwar. Our second target was the terror support network, because of which the militancy thrives and survives in the state. So therefore our strong action was targeted against, uh, OGWs, and a very large number OGWs were picked up, arrested, detained. Apart from them, we have also taken care of uh, the organizations which were resorting to unlawful activities like uh, Jamaat Islami, JKLF, and their activists and leaders also have been booked under various sections of law.
जाहिर है कश्मीर घाटी में पाकिस्तान की तरफ से आतंकवाद को बढ़ावा देने वाली हरकतों को लेकर सेना ने अपना संदेश साफ कर दिया है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
इस बीच जम्मू कश्मीर के सोपोर जिले में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ चल रही है। इसमें एक आतंकी को मार गिराया गया है तो वहीं एक जवान के जख्मी होने की खबर है। दोनों ओर से गोलीबारी चल रही है। सुरक्षा बलों ने मालमा पानपोरा के इलाके को घेर लिया है। यहां दो से तीन आतंकवादी छिपे होने की आशंका है। तो वहीं कल से शोपियां में सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में दो आतंकी मार गिराए गए हैं। वहीं एक जवान शहीद हो गया है। पाकिस्तान की जेल में बंद भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव को सशर्त राजनयिक पहुंच दिए जाने का पाकिस्तानी प्रस्ताव भारत को मंजूर नहीं है। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक पाकिस्तान ने कुछ शर्तों कॉन्सुलर एक्सेस दिया था, जिस पर भारत ने आपत्ति जताई और कॉन्सुलर एक्सेस के लिए किसी भी शर्त को मानने से इनकार कर दिया। सूत्रों के मुताबिक सरकार ने कहा है कि वो कुलभूषण जाधव तक आबाद पहुंच चाहता है। आधिकारिक सूत्रों ने बताया है कि पाकिस्तान से जाधव तक बिना किसी धमकी या प्रतिशोध के माहौल के राजनयिक पहुंच देने को कहा गया है, जो कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के आदेश और वियना कन्वेंशन के अनुरूप है। फिलहाल इस मामले में पाकिस्तान खामोश है और भारत को उसके जवाब का इंतजार है। पाकिस्तान ने इस सप्ताह की शुरुआत में भारत को एक प्रस्ताव भेजकर शुक्रवार को जाधव को राजनयिक पहुंच मुहैया कराने का प्रस्ताव रखा था। भारत ने गुरुवार को पाकिस्तान से कहा था कि राजनयिक पहुंच बिना किसी रुकावट के दी जानी चाहिए और ये आईसीजे के आदेश के अनुरूप मुहैया कराई जानी चाहिए।
इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के आदेश के बाद पाकिस्तान ने कुलभूषण जाधव को कॉन्सुलर एक्सेस देने का वादा किया था। देश भर में जल संरक्षण को लेकर केंद्र सरकार के जल शक्ति अभियान के पहले महीने में शानदार नतीजे आए हैं। इसमें जुलाई महीने में सूखा पीड़ित इलाकों समेत दो सौ छप्पन जिलों में साढ़े तीन लाख से ज्यादा जल संरक्षण, संचय और भूजल स्तर बढ़ाने के उपायों का काम पूरा हो गया है। इसमें से एक लाख चौवन हजार जल संरक्षण और वर्षा जल संचयन के उपाय, बीस हजार पारंपरिक जलाशयों का कायाकल्प, पैंसठ हजार से अधिक रीयूज और रिचार्ज ढांचे बनाए गए हैं। इसके अलावा एक लाख तेईस हजार वाटरशेड विकास परियोजनाओं का काम पूरा किया गया है। जल शक्ति अभियान में अब तक दो करोड़ चौसठ लाख से ज्यादा लोग भागीदारी बन रहे हैं और इसमें जन आंदोलन बना रहे हैं। साथ ही जल संरक्षण के प्रयासों के तहत चार करोड़ से ज्यादा पौधे लगाए गए हैं। वर्षा जल संचयन और भूजल संरक्षण के लिए जल शक्ति मंत्रालय ने दो सौ छप्पन जिलों में से एक जुलाई से पंद्रह सितंबर तक जल शक्ति अभियान चलाया हुआ है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का कहना है कि दिवाला और शोधन अक्षमता संहिता को लागू करना भारत के आर्थिक सुधारों की कामयाबियों की कहानी में से एक है। उपराष्ट्रपति ने कल दिल्ली में इंसॉल्वेंसी रिसर्च फाउंडेशन के उद्घाटन के मौके पर यह बात कही। उन्होंने कहा कि वित्तीय व्यवस्थाओं की स्थिरता के लिए दिवालियापन कानून अहम है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कार्यक्रम में आए छात्रों से कहा कि जो फर्म वित्तीय संकट से गुजर रही है या जिसमें पूंजी में वृद्धि की संभावना नहीं है, उन सभी में इंसॉल्वेंसी रिसर्च फाउंडेशन एक स्वस्थ फर्म एक स्वस्थ अर्थव्यवस्था को बनाने में मदद करेगा। इस कार्यक्रम में केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर भी मौजूद रहे।
Are not only likely to increase labor or capital, the exit of such firms will rather free labor and capital. In other words, the bankruptcy procedure will ultimately aid in recycling resources for a healthy firms and a healthier economy. Entrepreneurship by nature involves risk taking. Some business ideas will inevitably turn out badly. This may be due to several reasons. A sound insolvency and bankruptcy process enables rapid resolutions of such problems. There will be some setbacks sometimes.
उपराष्ट्रपति ने निवेश माहौल में सुधार करने के मद्देनजर सरकार द्वारा उठाए गए आर्थिक सुधारों की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि भारत को आशक, आकर्षक निवेश गंतव्य बनाने के लिए सरकार के प्रयास सराहनीय हैं। इन सुधारों ने भारत की विकास गाथा में नया आयाम जोड़ दिया है।
Government has initiated a series.
Of economic reforms to improve the investment climate in diverse areas and make India an attractive destination. As you are all aware, India has jumped by several ranks in the ease of doing business and stands at 77th position. Of course, we need to further improve the ranking and make India one of the prime global destinations for investors. Since the establishment of robust insolvency framework with the enactment of Insolvency and Bankruptcy Code in 2016, we have made rapid strides in a short time. Undoubtedly, it's one of the success stories of the recent Indian economic reforms.
Mumbai में लगातार भारी बारिश हो रही है। महाराष्ट्र के नॉर्थ कोंकण इलाके सहित नवी मुंबई और मुंबई में लगातार भारी बारिश हो रही है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे तक भारी बारिश का अनुमान है। मुंबई पुलिस ने ट्वीट कर लोगों से एहतियात बरतने को कहा है। भारी बारिश के कारण सेंट्रल रेलवे लाइन पर ट्रेनें धीमी गति से चल रही हैं। थाने रेलवे स्टेशन सहित कई स्टेशनों पर रेलवे की पटरियों पर बारिश का पानी भर जाने के कारण रेल परिचालन में काफी समस्या आ रही है। रेलवे ट्रैक्स पर पानी भर जाने के कारण ट्रेनें अपने समय से काफी देरी से चल रही हैं। गोरेगांव की तरफ से आने वाली ट्रेनें बारिश के कारण तकनीकी समस्या आने से 15 से 20 मिनट की देरी से चल रही हैं। ओडिशा और राजस्थान में भारी बारिश के बाद कई जगहों पर जल भराव हो गया है। मौसम विभाग ने दोनों राज्यों में भारी बारिश की आशंका जताई है। ओडिशा में निचले इलाकों में बारिश का पानी भर गया है और मलकानगिरी जिले में सड़क संपर्क टूट गया है। बाढ़ जैसे हालात के चलते जिला प्रशासन ने दो दिन तक स्कूलों को बंद रखने का निर्देश दिया है। मलकानगिरी में बीते 24 घंटे में 115.86 मिलीमीटर बारिश हुई है। प्रशासन ने राज्य के पाँच जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने पूर्वी राजस्थान के कुछ हिस्सों में भारी बारिश का अनुमान जताया है। राजस्थान के जल संसाधन विभाग ने कहा है कि अभी तक राजस्थान के किसी भी जिले में खराब बारिश नहीं हुई है। राजस्थान के 10 जिलों में इस मानसून में अधिक बारिश दर्ज की गई है। 14 जिलों में सामान्य और सात में कम बारिश हुई है। राज्य के कुल 810 बांधों में से 31 पूरी तरह से भरे हुए हैं और तीन सौ अंठानवे आंशिक रूप से पानी से भरे हुए हैं, जबकि तीन सौ इक्यासी खाली हैं। बारिश से बुरी तरह प्रभावित गुजरात के वडोदरा में अब जीवन धीरे धीरे पटरी पर लौटने लगा है। वहीं गुजरात के कुछ हिस्सों में बारिश का दौर जारी है। सूरत में सबसे ज्यादा बारिश दर्ज की गई है। राजकोट, अमरेली, वलसाड, गिर सोमनाथ में भी बारिश हुई है। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने कल बाढ़ प्रभावित वडोदरा शहर का दौरा किया और स्थिति की समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने बारिश से जुड़ी घटना में मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए मुआवजा देने का भी ऐलान किया। मुख्यमंत्री के साथ उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल ने जिला कलेक्टर और अन्य अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें राहत बचाव कार्यों की विस्तृत चर्चा हुई।
इस बीच गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने ट्वीट कर कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनसे फोन पर बात कर बाढ़ की स्थिति के बारे में जानकारी ली और केंद्रीय मदद का आश्वासन दिया। प्रधानमंत्री ने राहत और पुनर्वास प्रयासों में केंद्र सरकार से हर संभव मदद का आश्वासन दिया। मौसम विभाग ने देश में कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। गोवा और छत्तीसगढ़ में अलग अलग जगहों पर भारी बारिश और कुछ जगहों पर मूसलाधार बारिश होने की आशंका जताई है। मध्य प्रदेश में भी भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के मुताबिक पंजाब, हिमाचल प्रदेश, विदर्भ, तटीय आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के अलग अलग हिस्सों में तेज बारिश होने के आसार हैं। इस दौरान पश्चिम उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, सौराष्ट्र, कच्छ, मराठवाड़ा और तटीय उत्तर आंतरिक कर्नाटक में अलग अलग स्थानों पर तेज बारिश हो सकती है। मध्य और दक्षिण पश्चिम अरब सागर, मध्य बंगाल की खाड़ी और गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा तटों और तटीय आंध्र प्रदेश में 40-50 किलोमीटर प्रति घंटे की तेज गति से हवा चलने का अनुमान है। इसीलिए मछुआरों को समुद्र में नहीं जाने की सलाह दी है। देश में खरीफ की फसलों की बुआई का काम पूरी तेजी के साथ चल रहा है। इसको देखते हुए इस बार उत्पादन बेहतर होने की उम्मीद जताई गई है। मानसून का ये सीजन बुआई के लिए काफी अच्छा है और इस वक्त अपने पीक पर है।
कमजोर मानसून के बीच औसत से ज्यादा हुई बरसात ने खरीफ फसलों के अच्छे उत्पादन की उम्मीदें बढ़ा दी हैं। इस साल जुलाई तक 410 एमएम बारिश हुई है, जबकि पिछले साल जुलाई तक चार सौ अंठावन एमएम बारिश हो चुकी थी। मानसून का ये सीजन बुआई के लिए काफी अच्छा है और इस वक्त अपने पीक पर है, जिसमें लगभग 688 लाख हेक्टेयर भूमि पर बुआई की जा चुकी है।
चावल की बात करेंगे तो चावल तो जो है पूरा अगस्त तक भी जो है इसकी रोपाई करते रहते हैं और कुछ क्षेत्र ऐसे भी हैं जहाँ सितंबर के महीने तक भी जो है उसकी रोपाई चलती रहती है। तो चावल में कोई कमी नहीं रहेगी, चावल का क्षेत्र हमारा पूरा का पूरा कवर हो जाएगा।
कृषि क्षेत्र के विशेषज्ञों का कहना है कि इस साल चावल की फसल में कोई कमी नहीं रहने वाली। दलहनी और तिलहनी फसलों की बुआई अभी कुछ कम चल रही है, लेकिन इसमें अभी 10 से 15 अगस्त तक का समय है। इसमें बुआई के काम को पूरा कर लिया जाएगा। इस मानसून में किसानों के बीच एक नया ट्रेंड देखने को मिला है, जिसमें किसान ज्यादा से ज्यादा मक्के की फसल की तरफ अपना रुझान बढ़ा रहे हैं।
इस बार जो एक नया देखने को मिला, जो मक्का के क्षेत्र में जो है, मक्का में जो क्षेत्र हमारा बढ़ रहा है, किसानों का रुझान थोड़ा मक्का की तरफ इसलिए बढ़ा है क्योंकि पहले जो मक्का सोलह अठारह रुपये के हिसाब से जो था वो अब बढ़ करके पच्चीस रुपये प्रति प्रति केजी के हिसाब से जो है उसका रेट जैसे बढ़ा है, तो इसलिए शायद किसानों को की तरफ एक अच्छा ये सिग्नल गया है, तो किसानों का रुझान मक्का की तरफ गया है और मक्का का जो क्षेत्र है वो, वो बढ़ रहा है बाकी बाकी राज्यों में।
फसलों की बुआई और बेहतर उत्पादन के लिए सरकार की तरफ से किसानों को पूरी सहायता दी जा रही है, जिसमें खरीफ की फसलों के लिए पहले ही खरीफ कॉन्फ्रेंस की जाती है, जिसमें राज्य सरकारों के साथ तालमेल बिठाकर किसानों के लिए बीज, खाद, खरपतवार नाशक और दवाइयों की पूरी व्यवस्था कराई जाती है। इसके साथ ही किसानों और उनकी फसलों को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा कई योजनाएं भी चलाई जा रही हैं। मानसून का ये मौसम सितंबर तक चलेगा, जिसको देखते हुए ये उम्मीद की जा रही है कि इस बार खरीफ की फसलों का उत्पादन पिछले वर्ष से बेहतर होगा और सरकार द्वारा निर्धारित 2019-20 के लिए उत्पादन लक्ष्य लगभग 290 मिलियन टन को प्राप्त किया जा सकेगा।
देरी से आए मानसून के बाद सामान्य से ज़्यादा बारिश ने किसानों के बीच खरीफ की अच्छी फसल के उत्पादन की आस को बढ़ा दिया है, जिसके बाद बुआई का काम पिचासी प्रतिशत तक पूरा हो चुका है और कृषि मंत्रालय के अधिकारियों की माने तो मानसून खत्म होने से पहले बुआई का लक्ष्य प्राप्त कर लिया जाएगा। कैमरामैन नवीन कुमार के साथ भरत सिंह दिवाकर, Rajya Sabha TV, नई दिल्ली।
मालदीव के पूर्व उपराष्ट्रपति अहमद अदीब अब्दुल गफूर को शनिवार को फिर से उनके देश भेज दिया गया। गुरुवार को गफूर एक नाव के जरिए समुद्री मार्ग से यहां पर पहुंचे थे। पुलिस सूत्रों ने बताया कि मालदीव के सुरक्षा बलों को आज सुबह उनके साथ आए नौ क्रू मेंबर्स के साथ ही प्रत्यर्पित कर दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा रेखा भारतीय सुरक्षा बलों ने मालदीव के पूर्व उपराष्ट्रपति को उनके देश की सुरक्षा बलों को सौंप दिया है। टीम इंडिया और वेस्टइंडीज के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला आज खेला जाएगा। दोनों टीमों के बीच मैच आज रात आठ बजे से अमेरिका के फ्लोरिडा स्थित Central Broward Regional Park Stadium में खेला जाएगा। टीम इंडिया के उपकप्तान रोहित शर्मा टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे अधिक छक्के लगाने वाले वेस्टइंडीज के दिग्गज क्रिस गेल का रिकॉर्ड तोड़ने के करीब हैं। रोहित ने चौरानवे टी ट्वेंटी मैचों में अब तक 102 छक्के लगाए हैं, जबकि गेल ने इस फॉर्मेट में सबसे अधिक 105 छक्के लगाए हैं। आज के मुकाबले में चार छक्के लगाते ही रोहित शर्मा क्रिस गेल का ये वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ देंगे। सोनम मलिक ने दमदार प्रदर्शन करते हुए बुल्गारिया के सोफिया में विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप में लगातार दूसरा स्वर्ण पदक जीत लिया है। सोनम ने पैंसठ किलोग्राम वर्ग के फाइनल में चीन की बिन बिन जियांग को सात एक से हराया, तो वहीं पंद्रह वर्षीय कोमल ने भी 40 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक अपने नाम किया। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।
आपके आदमियों को बात करने की तमीज नहीं है।